Hello students, a very good morning. I am your teacher from Sanskriti Gurukulam School. How are you students? I hope you all are fine. Today I am going to take up subject Hindi. Hindi में आज हम पढ़ेंगे पाठ पाँच। पाठ पाँच का नाम है हमारा सही जगह पर। क्या है बेटा पाठ का नाम? सही जगह पर। कभी कभी बेटा क्या होता है, हम अपनी कुछ चीज़ें हैं जो हम अपनी जगह पर नहीं रखते हैं और फिर हमें समय जब हमें चाहिए होता है तब हम कोई चीज़ ढूंढते हैं तो वो हमें नहीं मिलती है। चलिए तो हम स्टार्ट करते हैं ये इस चैप्टर इसी बारे में। तो पहले तो मैं आपको बताती हूँ इसकी समरी क्या आप जानते हैं। चीज़ों को सही जगह पर रखकर अनावश्यक परेशानियों से बचा जा सकता है। इससे कम जगह का इस्तेमाल होता है और चीज़ों को ढूंढना नहीं पड़ता। साथ ही सामान को व्यवस्थित रखने से उस स्थान की शोभा भी बढ़ जाती है। प्रस्तुत पाठ में बताया गया है कि बच्चों को अपनी चीज़ें निश्चित जगह पर रखनी चाहिए। बच्चे स्कूल से आकर बस्ता, बोतल और कपड़े यहाँ वहाँ फेंक देते हैं। अगले दिन उनको ढूँढने में परेशान होना पड़ता है। इससे शक्ति और समय दोनों नष्ट होते हैं। तो बेटा इस चैप्टर में ये बताया गया है कि बच्चों को अपनी सारी चीज़ें अपनी जगह पर रखना चाहिए। मैंने आपको अभी यही बताया, बच्चे स्कूल से अगर अपना बैग, बोतल, कपड़े, अपने शूज़ और ये जुराबे, ये सारी चीज़ें इधर उधर पटक देते हैं। फिर जब दूसरे दिन स्कूल के लिए जाना होता है तो फिर वो ढूंढते हैं तो उन्हें पर मिलती नहीं है, तो फिर उनकी शक्ति और समय दोनों नष्ट होता है। तो ऐसे ही कुछ ये स्टोरी है। चलिए हम आपको रीड करके बताते हैं, फिर मैं आपको उसको साथ में एक्सप्लेन भी करूँगी। मम्मी मेरी टाई कहाँ है? रिमझिम ने टाई ढूंढते हुए माँ से पूछा। रिमझिम के कमरे से आते ही मम्मी क्रोध में क्रोध में भर आई और यह क्या किया तुमने, सारा सामान उलट पुलट कर दिया। मैं क्या करूं मम्मी, मैं अपनी टाई ढूंढ रही थी, रिमझिम ने रुआसी सुर में कहा। तो उसने क्या किया था कि जो बच्ची थी रिमझिम, उसकी टाई नहीं मिल रही थी, तो उसने सारे कमरे को इधर से उधर इधर से उधर पूरा बिथोल दिया। उसकी मम्मा गुस्से में आई, उन्होंने कहा ये क्या कर दिया तुमने, सारा सामान उलट पुलट कर दिया। तो उसने बोला मैं क्या करूँ मम्मा, मेरी टाई नहीं मिल रही है, रिमझिम ने रोते हुए कहा। रिमझिम ने स्कूल जाने का का समय भी हो रहा था, रिमझिम के स्कूल जाने का समय हो गया था, किसी भी समय स्कूल बस आने ही वाली थी। रिमझिम ने अपनी मम्मी के अपनी माँ से क्या पूछा? रिमझिम ने अपनी मम्मी माँ से पूछा कि मेरी टाई कहाँ है। अच्छा चलो तुम नाश्ता करो, मैं तुम्हारी टाई ढूंढ कर देती हूँ, माँ ने घड़ी की ओर देखते हुए कहा। रिमझिम नाश्ता करने बैठ गई। माँ ने इधर उधर ढूंढा पर टाई कहीं नहीं दिखी। रिमझिम ने सारा सामान बिखेर दिया था। ऐसे में कमरे में टाई ढूंढना और मुश्किल हो गया। अचानक माँ को नज़र अचानक माँ की नज़र मेज के नीचे गई। टाई का एक सिरा मेज के नी, नीचे से झांक रहा था। क्या हुआ, अचानक से माँ जब वो नाश्ते के लिए उसको बिठा दिया, उन्होंने घड़ी में टाइम देखा कि स्कूल का टाइम होने वाला है, तो उसके लिए और और कमरे में इतना उथल पुथल हो गया था तो टाई ढूंढना बहुत ही मुश्किल हो गया था। तो माँ ने अचानक से मेज के नीचे देखा तो एक सिरा मेज के नीचे झुक रहा था। तो माँ ने टाई उठाकर झाड़ी, जल्दी से उस पर प्रेस की और रिमझिम को पहना दी। टाई देखकर रिमझिम खुशी से माँ के गले लग गई। अब तक स्कूल बस भी आ चुकी थी। रिमझिम स्कूल चली गई। माँ ने मन ही मन सोचा कि अब आज से वह रिमझिम आज से इस बारे में रिमझिम से अवश्य बात करूँगी। यह सोचकर वे अपने काम में लग गईं। दोपहर को रिमझिम आई, माँ ने उसे खाना दिया और वहीं पर उसके पास बैठ गई। उन्होंने पूछा, रिमझिम, आज तुमने अपनी टाई, जूते, पानी की बोतल, ड्रेस व्यवस्था कहाँ रखे हैं? पड़े होंगे वहीं कमरे में। रिमझिम ने लापरवाही से जवाब दिया। तो ये क्या हुआ, गलत किया। रिमझिम रुआसी रुआसी क्यों हो गई थी? क्योंकि उसके स्कूल का समय हो गया था और उसको उसकी टाई नहीं मिल रही थी। रिमझिम ने स्कूल लौटाने के बाद माँ से उससे क्या पूछा कि बेटा आपने अपना बिस्तर मतलब बस्ता, बॉटल, ड्रेस कहाँ रखे हैं? तो उस, उसका क्या जवाब था? यहीं पड़े होंगे कमरे में। रिमझिम ने लापरवाही से जवाब दिया। सोचिए उसके साथ एक बार ऐसा हो, घटना हो गई तब भी उसने कुछ नहीं किया। देखो रिमझिम, आज सुबह जाने के समय जब तुमने टाई नहीं मिली थी तो तुम कितनी परेशान हुई थी ना, पर तुमने उससे कुछ नहीं सीखा। आज भी तुमने अच्छी चीज़ें सही जगह पर नहीं रखी। केवल अपनी इसी आदत के कारण रोज़ सुबह तुम चिड़चिड़ा व्यवहार करती हो। सुबह की शुरुआत तो खराब हो ही जाती है, साथ ही स्कूल के लिए भी देर हो जाती है। उसकी माँ ने कहा कि बेटा मैंने आपको आज आपके साथ ऐसी घटना हुई तब भी आपने आप नहीं माने और आपने फिर भी वही काम किया जो आपने कल किया था, और आप डेली स्कूल के लिए लेट होते हो, आप वही काम करते हो जिससे आपको दिक्कत होती है। मुझे क्या करना चाहिए मम्मी? रिमझिम ने पूछा। देखो, हर चीज़ को रखने के लिए एक निश्चित जगह होना चाहिए। अपना सारा सामान उसी जगह पर रखो, जब ज़रूरत हो वहीं से उठा लो, माँ ने समझाया। रिमझिम ने सोचा माँ ठीक ही तो कह रही हैं। तो ये चीज़ तो बेटा मैं भी आपको स्कूल में समझाती हूँ, आपकी मम्मा भी घर पे बोलती होंगी कि आप जिस चीज़ को जहाँ रखते हैं वहाँ डेली ही रखेंगे तो आपको कभी भी कोई चीज़ ढूँढने में प्रॉब्लम नहीं आएगी और आप इजीली आराम से ढूंढ लेंगे। ओके बेटा, फिर क्या हुआ कि माँ तो ठीक ही कह रही है, उसने ये सोचा आज से मैं अपनी सारी चीज़ें ठीक जगह पर ही रखूँगी, रिमझिम ने मुस्कुराते हुए माँ से कहा। यह सुनकर माँ ने उसके सिर पर हाथ फेरा और अपने हाथों से उसे खाना खिलाने लगी। हमें अपनी सारी चीज़ें कैसी जगह रखना चाहिए? हमें अपनी सारी चीज़ें एक ही जगह पर रखनी चाहिए, जिससे कि कभी हम उस चीज़ ढूंढते हैं तो वो चीज़ हमें वहीं पर आसानी से मिल जाएगी। ओके स्टूडेंट्स, तो आपको समझ में आया इस चैप्टर में क्या था? ओके, अब आपको क्या करना है, इस चैप्टर को फिर से रीड करना है। इस चैप्टर से हमें यह समझ में आता है कि हमें अपनी सारी चीज़ें अपनी वही जगह पर रखना चाहिए जहाँ पर हमें ज़रूरत हो। ठीक है, आपको अच्छे से चैप्टर समझ में आया होगा और आप भी इस चीज़ को आप फॉलो करेंगे। ये नहीं कि चैप्टर पढ़ लिया, रीड कर लिया, बस हो गया काम। अगर आप भी उस बच्चे की तरह अच्छे बनेंगे तो आप भी अपने मम्मी पापा के लिए बहुत अच्छे कहलाए जाओगे और स्कूल टाइमिंग पे आप इजीली आ सकते हो। ओके स्टूडेंट्स, अब आप मैं आपके इसको शब्दार्थ, प्रश्नोत्तर सारे पीडीएफ के माध्यम से भेजूंगी और आप सारे कंप्लीट करके फेयर कॉपी में करेंगे। Okay, thank you so much बेटा। स्टे होम, स्टे सेफ। घर पर रहिए, सुरक्षित रहें।